Hello friends, welcome to Swati spicy table. तो आज स्वाति आपके साथ लेके आई है होली के लिए बहुत ही टेस्टी सा और फटाफट से बनने वाला नमकीन। बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम समय में आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं और हेल्दी हेल्दी तो पूछिए मत, इतना हेल्दी है कि आप इसे बना के स्टोर करके महीनों भर खा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। जानते हैं मैंने इस नमकीन को 5 मिनट में कैसे बनाया। तो सबसे पहले हम यहाँ ले रहे हैं लोटस सीड्स यानी मखाना। तो ये मखाने को काफ़ी अच्छे से ड्राई रोस्ट करूँगी। ड्राई रोस्ट ये 3 से 4 मिनट में ईजिली हो जाएगा। हाथ से देखिए मैंने दबा के देखा है, बहुत कुरकुरा हो गया, इसलिए काफ़ी अच्छे से मैश हो रहा है। तो अब इसको निकाल लेंगे और अब यहाँ डाल रही हूँ मैं हाफ के जी पोहा, यानी मैंने यहाँ पे टोटल आधा किलो पोहे का यूज़ किया है। पोहा एकदम पतला वाला लिया है मैंने। और पोहा जब हो जाएगा तो आप देखिएगा ये सिकुड़ जाएगा यानी श्रिंक हो जाएगा। तो इसका ये साइन है कि पोहा आपका काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया। इसे भी मैं हाथों से मैश करके चेक कर लेती हूँ। तो पोहे को अब हम निकाल लेते हैं और अब यहाँ ले रही हूँ टोटल 1 टेबल स्पून घी। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, टोटल 1 टेबल स्पून घी। और इसी में मैं पूरा चिवड़ा बना के तैयार करूँगी। ये घी भी मैं सिर्फ दानों को रोस्ट करने के लिए ले रही हूँ क्योंकि इसमें दाने बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने वाला है। तो 3 से 4 मिनट इसको लगेंगे भूनते भूनते, थोड़ा ज़्यादा टाइम भी ले सकते हैं क्योंकि इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे आपको फ्राई करना है। और जैसे ये फ्राई होंगे इनका कलर चेंज हो जाएगा, बहुत ही अच्छी सी फ्रेगनेंस आने लगेगी। तो ये देखिए दाने जैसे रोस्ट हो रहे हैं, तो 4 से 5 मिनट में काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। और अब मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ थोड़ा से तीखेपन के लिए 5 से 6 हरी मिर्ची और करी पत्ता। करी पत्ते को मैंने कट कर लिया है दोस्तों, क्योंकि जब आप साबुत करी पत्ता डालते हैं तो लोग इसको निकाल देते हैं नमकीन में से, बट अगर आप कट करके डालेंगे तो ये इसे कोई नहीं निकालेगा, क्योंकि करी पत्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है हमारी स्किन और हमारे हेयर के लिए। आपने देखा होगा साउथ में हर चीज़ में कड़ी पत्ता लोग खाते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे कुछ लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में जैसे मैंने यहाँ पे लिया है सूखा हुआ नारियल, इसको मैंने लंबा लंबा काट लिया था, और लिए हैं कद्दू के बीज यानी पम्पकिन सीड्स और सनफ्लावर सीड्स। ये आपको मार्केट में बहुत ईजीली मिल जाएंगे। बादाम और काजू भी मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ, पर बादाम और काजू सबसे एंड में ऐड करूँगी क्योंकि ये दोनों चीज़ें ऑलरेडी रोस्ट थी, बस मैंने इसे कट करके इसमें ऐड कर दिया है। तो देखिए काफ़ी कलरफुल सा दिख रहा है ना ये नमकीन। अब मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ मखाने जो मैंने रोस्ट करके रखे थे। तो मखानों को मैंने यहाँ पे बीच में से कट कर लिया है ताकि ये सारे मिक्सचर में इजीली मिल जाए। अगर आप साबुत मखाने ऐड कर देंगे तो वो ऊपर ऊपर से थोड़े से लगते हैं कि ऊपर ऊपर सारे मखाने आ जाते हैं, बट कट करके डालेंगे तो सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएंगी। इसलिए मैंने यहाँ पे हर चीज़ को कट करके डाला है। अब चलते हैं कुछ स्पाइसेस की तरफ। तो यहाँ डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, टेस्ट के अनुसार यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है। 1 चम्मच मैं अमचूर पाउडर यानी ड्राई मैंगो पाउडर ऐड कर रही हूँ और 1 चम्मच मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चाट मसाला। तो चाट मसाले से इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर मैंने 1 चम्मच ऐड किया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग आधा चम्मच काला नमक ऐड किया है। तो सफ़ेद नमक की मात्रा कम रखिएगा। अब यहाँ डाल रही हूँ मैं 2 टेबल स्पून पिसी हुई चीनी। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे नमकीन में। जो ये नमकीन है बिल्कुल खट्टा मीठा बनके तैयार होगा। अब यहाँ पे कलर के लिए मैंने ऐड किया है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज इसे स्किप भी कर सकते हैं।
और यहाँ पे अब मैंने इस चिवड़े को ऐड कर दिया है। तीन से चार मिनट चिवड़े को चलाते रहेंगे ताकि जो ये हल्दी पाउडर डाला है, ये कलर के लिए मैंने इसमें ऐड किया है। अभी आप देखिएगा जो चिवड़ा है और मखाने हैं, ये सारा मिक्सचर एक ही कलर का हो जाएगा और बहुत ही प्यारा सा इसमें येलो सा कलर आ जाएगा। तो बस मैं तीन से चार मिनट के लिए इसे भी भून लूँगी सारी चीज़ों को, ताकि सारी जो मैंने स्पाइसेस ऐड किए हैं वो आपस में मिक्स हो जाएँ। और ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है तीन से चार मिनट में। बस इसी तरह मुझे यहाँ रोस्ट करना है। अब ये मिक्सचर बिल्कुल बनके तैयार है। सबसे ज़्यादा ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा हेल्दी है। मैंने इसमें सारे इंग्रेडिएंट वही ऐड करे हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बहुत ज़्यादा कैल्शियम, बहुत ज़्यादा पोटेशियम, बहुत ज़्यादा आयरन होता है सभी चीज़ों में। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि ये नमकीन एक बार बना के ज़रूर तैयार करें। लास्ट में मैं यहाँ डाल रही हूँ सबका फेवरेट कॉर्नफ्लेक्स। तो कॉर्नफ्लेक्स से ये जो मिक्सचर है इसमें थोड़ी सी जान आ जाएगी, बिल्कुल मार्केट स्टाइल ये बन के तैयार होगा। और आप ये मिक्सचर को कभी भी बना के तैयार कर सकते हैं, इसे सालों साल भी आप खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता। अब चलते हैं इसके सर्विंग प्रोसेस के लिए। आप देख सकते हैं कितना प्यारा येलो सा कलर आ गया है। तो बस चलते हैं इसके सर्विंग प्रोसेस के लिए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को फॉलो करिए। इसी तरह की अच्छी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी दोस्तों। और अपने फ्रेंड्स फैमिली को भी मेरे चैनल के लिंक के बारे में बताइए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching दोस्तों।